अब इसे हार के टीज कहें या फिर हार का विसलेशन पूर्विधायक लक्षमेट सिंग पाठी की कमियों की सरयाम पोल खोलते दिखे हैं एक बर फिर लक्षमन सिंग का बयान सुर्खियों में है इस बर उन्होंने कॉंग्रेस पाठी में कतित दलालों का जिक्र किया है साथ ही उन्होंने दिख्विजे को अब तक मिस्टर बंटाधार कहने के पीछे की वज़ा भी बताई है इतना ही नहीं उन्होंने तो कॉंग्रेस की हार की वज़ा एवियम को ही नहीं बलकि किसी और को ही बताया है चाचोडा में उन्होंने कहा कि जहां जहां राजसबा की संसद निधी दी गई है वहां वहां कॉंग्रेस हारी है वो इतने पर ही नहीं रुके उन्होंने पाटी में कतित दलालों का जिक्र भी किया है मिस्टर बंटरधार शब्द पर नाराज भी हुए और तो और उन्होंने कॉंग्रेस की हार की वज़ा एवियम को नहीं बलकि कतित दलालों और बितर घातियों को ही बताया है किस तरह दिश्टा चार बड़ा है और हम बोलेंगे तो रुकेगा या नियंतृत होगा पर हम उसको सहेंगे तो और बढ़ेगा और बढ़ रहा है किस तरह गरीबों पर अत्याचार बड़ा है किस तरह जिसके पास आज दौलत है वो समझता हो सबसे बड़ा आदमी है क्या ये मापदंड टै करने के लिए हमारा देश आदाद कराया था हमारे नेताओं ने क्या ये मापदंड रहे गया जिसके पास बहुत सारा काला दन है वो बहुत बड़ा आदमी है और सब उसी के पास दोड़ दोड़ के जाओ क्या ये मापदंड है हमारे गंतंत का इसलिए साथियों जहां आपको कुछ गलत दिखे बोलो हम आपके साथ खड़े हैं पहले भी थे आज भी हमेशा रहेंगे दूसरी बार राजनितिक पार्टियों को और राजनितिक नेताओं को भी अपना स्वयम कांक लग करना अवश्यक है हम कोई भी हों कितने बड़े नेता हों हम अपने स्वार्थ के आगे कई बार अपनी पार्टि को भी नुक्सान करते हैं देखा हमने हम देख रहे हैं और आज बोल रहा हूं मैं बोलने की मच्बूरी होगे इसलिए बोल रहा हूं गलब बोल रहा हूं साथ बोलना गलब बोल रहा हूं हम अगर Congress Party की बात करें चलिए दूसरी Party की बात नहीं करें हम अपनी Party की बात करें आज जो Congress को हरवाता है उसका संबान किया जाता है तो बहुत भी है और उसको चतुर माना जाता है क्योंकि दूसरे पक्ष से मिलकर आपको हरवा रहा है अगर साहस है तो छोड़िये जाईए उनके साथ जाके बैठियो लड़िये मैं उसको साहस ही मानता हूँ पर सबसे बड़ा गदार हो है तो भीतर घात करता है अंदर रहके घात करता है क्योंकि ये भीतर घात Party का नहीं करता ये Party का केले का नुक्सान नहीं करता है ये इन तमान नौजवानों की उम्मीद पर पानी भी फेर देता है तो इस उम्मीद को लगा कर बैठे थे कि कल से यहां कुछ काम होगा, विकास होगा जिला बनेगा, रोजगार मिलेगा इनके मायूज चेहरे देखें बच्चों की मैं उन दसहता के दयालों उसको यह कहना चाहता हूँ कि तुमारे जेब भर गई थी, कि कत्पा बड़ी रहेगे, एक दिन खाली होगी, फिर क्या करोगी हमारे दरुआजे तो बंद हो गए, थोड़े बहुत बचे उनके लिए भी हम बंद कर देंगे मायूसी देखो इन बच्चों की चहरे पर! Hub! मायूसी देखो उन बच्चों के चहरे बःविकारकर प्पर जब कॉङ्रेस हारी थी कितना रोय थे वो seasonal margin देखो इन पच्चे की देवन मीना रंवरा का मेरी गाड़ी में बैट के दो खिन पर रोया था!! उसकी मायूसी आपके साथ, कम सी कम मैं तो ख़ड़ा ही हूँ और कोई ख़ड़ा हो ना हो, आच नहीं आने दूरा आप से, और जोजगार के अफसर, तो खुलेंगे चाचोड़ा में, आज भी कल खुलेंगे, लड़ेंगे इसके लिए, और एक बात और कहना चाहूँगा, बड़े भारी मन से मैं कह रहा हूँ, हमने कैसे कॉंग्रेस पार्टी को ख़ड़ा किया था, चाचोड़ा में हम जानते हैं, जब हम 35,000 से हारे थे, उसके बाद कितने कठिन संघश करके खड़ें कीते पार्टी, और कोई मैंने नहीं की थी कि कारकर्टाओं ने कीते, तो कारकर्टा पार्टी को खड़ा कर सकते हैं, ये कारकर्टा की ताकत होती है, और 1885 में, जब कॉंग्रेस का गठन हुआ था, तो केवल बहतर लोग थे उस बैठट में जो बंबई में हुई थी, बहतर लोग इखटे हुए, ए यूम जो थे, उ पार्टी के अध्यक्स बने, और उन बहतर लोगों का साहस देखिए, उन बहतर लोगों के साहस ने कॉंग्रेस पार्टी का गठन किया, देश को आजाद कराया, इतने साल तक राज किया, ये कॉंग्रेस पार्टी है ये, और इस पार्टी को जो भीतर गात करके नुक्सान पहुचाते हैं, सोचो कितने बड़े गत्तार हैं, और गत्तारों के इतिहास में उनका नाम लिखा जाएगी, और यहीं तक नहीं रोके हैं, इन्होंने आज उन परिवारों में दरार डालना शुरू कर दिया और दरार पड़ चुकी है, तो बरसों से कॉंग्रेस के साथ लड जाए लड़ रहे हैं, उन परिवारों में दरार डालना शुरू कर दिया, गुम्रा करना शुरू कर दिया और हम गुम्रा हो भी रहे हैं, यह नहीं कि हम बैठ कर चर्चा करें, बात करें, हमें चापने उस पसंद है, जो आके हमारा पैर छूटा है, जो हमारे लिए 25 गाड लगा देता है वो हमारा प्री है लेकिन जो मोटर साइकल पर या साइकल पर पैदल भूम रहा है उस पर हमारी नजर आई पड़ती है हम यहां तक आगा है इसका आकलंग करना भी जुरूरी है यहां के कॉंग्रेस कैसी चलेगी क्या इसने उनकी वज़े से चलेगी जो मेहनत करते हैं पड़ी दूप में बारिश में अंड में मैंने आकलंग किया नतीजों का और यहीं नहीं किया है पूरे मत्परदेश में लोगों ने किया और मैं उनके संपर्ग में हूँ जहां जहां सांसर निधी दी गई है राजसबा की वहां से कॉंग्रेस हारी है कॉंग्रेस अब ये राजसभा निदी हारने के लिए दी गई जिताने के लिए दी गई थी इसका आकलन करना भी ज़रूरी है और जितने हमारे राजसभा सदद से बटपडेशन उनको आकलन करने की ज़रूरत थे आज सांसर तुतिनिती बढ़ने की होल लगी कि और तो कुल बचा नहीं तो सांसर तुतिनिती बनो और उनको चुन-चुन कर बनाया जा रहा है जिन्होंने चुनाओं में घुरूद किया था ये कुम्राज का उधार है संदोट के बोले कि सभा में होंगे भी तो ऐसे लोगों को अब बरदाश नहीं किया जाए आज इन दलालों ने ये हालत कर दी है कि जो हमारा सर्मान नेता रहा है उनका क्या स्तर बना दिया राजी थी आज हम EVM को दोश देते हैं क्या EVM ने ये कहा था कि या सांसर ने दी यहां देना जहां क्या EVM मशीन ने कहा था क्या EVM मशीन ने ये कहा है कि इसको सांसर पुदिल दी बनाओ क्योंकि इसने कॉंगरेस को हरवाया है क्या EVM मशीन ने कहा था कि हम कर रहे हैं और दोश EVM को दे रहे कुछ मशीने खराब हो सकती है तेकि सारी मशीन खराब है ऐसा नहीं है क्या बीस साल से हो रहा है ऐसा और E.V.M. मशीन कौन लाया है E.V.M. मशीन कॉंगरिस पार्टी लाई है ऐसा नहीं है यह भीतर गात है और उन दलाणों की हरकत है जो इन नेताओं को खेर गेर के खेर गेर के खेर गेर के उने गलत रास्ते पे चले ले जाते हैं और उन नेता चले जाते हैं इतना अनुबर होने के बाद भी तो साक्यों, यह सब कहना आवश्चक है और मुझे बड़ा बुरा लगता है कि आज उनका नाम मिस्टर बंटाधार रखा है. बीजेपी ने रखा है. 20 साल पहले रखा था और वो नाम आज भी चल रहा है. क्यों चल रहा है? इसका अक्लन करना भी जरूरी है. ऐसा क्या किया है? जंक्ता की सेवा की विकास किया, लेकिन बंटाधार नाम क्यो पड़ा? औ और ही उन्होंने रहुल गान्दी को लेकर भी बयान दिया है कि वो उन्हें बड़े नेता नहीं मानते। लक्षमन कई बार ऐसे बयान देते रहे हैं। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ, तब तक के लिए नमश्कार और देखते रहिए दा खबरदार नियूज अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने सपनों का घर बना रहे हैं, एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशन्स आपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कला, वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां, दिये गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं झाल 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 झाल